सो जब भी मैं फ्रीफाइट की वीडियो बनाता तो हर वीडियो में एक चाहिए दिखाए देते भाइ मेरी आईडी बैन होगी भाइ मैंने कोई एक नहीं किया तब कि इस फायदा करने आज अगर आपके आईडी बैन है तो आपका यहां पर अनभेण और आपके अगर प्रणाइब तो आपके बैंड नहीं हो तब भी टेंसा नौट आप लोग के लिए मोशन पूर्ट इन वीडियो होने आले क्योंकि अगर आपने में कोई यह गलतिया कर रहे हो तो आपकी बैंड हो सकती है तो कौन-कौन सी गलतिया है जिनका अगर आप लोग गेम में यूज क कि क्या क्या नहीं करना था और कैसे अप अन्बैंड कर सकते हैं तो सबसे पहले हम जान लेते कि फ्रीफार के आडी बैंस क्यों होती है तो फाइनली आप फ्रीफार ने कुछ रिजन बता है जो कि टॉप सेवन रिजन से जिसके कारण अगर आप लोग यूज करते हैं यहां अधर फाइल यूज करना स्टार्ट करते हैं कि आपको बोलेंगे कि हम आपके गेम परफॉर्मेंस को 70-80% बढ़ा देंगे यह कर देंगे तो वह सारे जो अगर यूज कर रहे हैं तो इस लिजन से भी आप लोग की आईडी बैन हो जाथी क्यों कि फ्रीफार को ऐसा लगता कि गेमिंग के लिए उनका एक अलग से सिस्टम रहता तो वह सब चीजों पर उतना बैन नहीं होता 99-100% तक बट अगर आपको यह सा अनुथ्राइज एप यूज करते हैं लाइक आप प्लेश्टों से हैं कि इदर वेबसाट से डाउनलोड करके कि जिससे आपका फॉर्में पर शुक्षेफ़ के पास अभी तो भूत कम उतना लेकिन पहले बहुती होता था अभी आप लोगों करते तो रुख जाना यहाँ पर सोस्ते फूल यहांपे उनक्छा नहीं होंता तो इसके इसकी आपको फ्रस दिन कर लोगे तो free fire का इसमें profit कैसे निकलेगा कोई भी बंदा फिर diamond spend नहीं करेगा कोई भी बंदा यहां पर पैसे invest नहीं करेगा कोई भी बंदा game को उतना seriously नहीं लेगा क्योंकि सारे reward उनको free में मिल जाएगा कोई इवेंट इतना ध्यान से नहीं खेलेगा या कोई भी गन इसकीन नहीं नहीं निकालेगा तो इस रिजन से free fire क्या करता है अगर आप इसे टाइप के टूल से यूज कर रहे तो free fire आप लोगो क्या किसी भी टाइस का टूल्स यूज ने करना जो आपके गन इसकीन या परफॉर्मेंस को थोड़ा बढ़ा दे ठर्ड़ जहां पर free fire ने बोला है कि आपने को भी नॉन ओफिसल प्रग्राम लाइक बहुत सारे मैंने इसे देखता हूं पब्लीक भी बहुत सारी यूट्यूब से वीडियो मिलते मैंने कुछ दिन पहले इस पर वीडियो बनाया था है फैक विक के बारे में तो वहां पर ऐसा था कि पहुत सारे लोग यहां पर बोलते कि आप मेर सारी विडियो भी मिलते साथ बहुत सारे बन्दों को इतना नॉलेज नहीं होता कि उनको लगता है कुछ होने आला ने क्यूंकि बंदा बोल रहा यूटूबर है बहुत सारे यूटूबर आपको देखते हैं लेकिन मैं आपको अपने फैमिली जैसा है इसके लिए आपको सब्सक्राइब नहीं कि समा सकते हैं लोग करोर और लाख और पर मतले जो जिससे अनिंग होती है या लाख और पर उन्होंने फाइल यूस कि रहेंगे जिसे उनके आईडी बैन यह सिस्टम में न जाए तब भी उनके आईडी बैन होगे क्योंकि फ्रीफा इसा चीज़ों स आप लोग फ्लाइंग की सब्सक्राइब या टेलिपोर्ट होगे ग्लू ओल के आरपार मतले होगे तो वो सारी चीज़े फ्रीफा को सब ख़बर होती रहती क्योंकि उनका पुझा इसा बनाना प्रोफर्मेंस हाही करना है तो यह सब चीजों को मत यूज़ करना अगर आप कोई भी heads or tools या कोई teleport टाइप का tools भी इसका चीज करते हो programming यूज करते हो जो भी बंद आपको बोले कि कुछ इससे नहीं होगा होगा guys ID ban होगी हर week हर month free file लगभग करोड़ों लोगों कि ID ban करता है जो कि आप लोग समझ सकते हो और यहाँ पर guys fourth reason free file ने बता है कि आप लोग like कोई भी unfair advantage लेना चाहते हो guys बहुत सारे लोग क्या करते हैं जब खेलते रहते तो उसमें वो लोग tricks type का यह बहुत सारे बंदे लोग बोलते कि ऐसा file यूज करो जिससे आप लोगो direct bots बंदे मिलेंगे direct आप लोगों को यह नूब बंदे मिलेंगे जो starting trade के होंगे वह सारे बंदे बोलते कि अगर तुम यह वाला file को use कर लोगे तो आप लोग यहाँ पे मतलब head पे head नहीं लगेगा जिससे free file लेकिन आप लोग अच्छा काशा damage देगा तो यह सारी चीज़े भी अगर आपको कर रहे हैं किसी file का use करके तो आप लोग की आईडी बेहने से तो कुछ भी free file जैसे आप प्लेश्टों से download करते हैं उसके file के साथ आपको कोई छेर खानी नहीं करनी चाहिए आपका हाई पिंग हो हाई लेग हो इसके मैंने उपाई बता है सौर्ट सौर्ट में कि इससे भी ठीक हो जाते हैं बट कोई अगर आपको बोलता है एप डाउनलोड कर लो या तू यह फाइल डाउनलोड कर ले या टूल्स डाउनलोड कर तो इस रिजन से आईडी बेहन होती है आप इस पत्थर के अंदर चले जाओगे आप इस वाल के अंदर चले जाओगे यहां से आप फायर कर सकते हो यह कर सकते हो लेकिन ग्लीचेस होते हो फ्री फैर के बग्स होते है अगर आप वह चीजों को यूज कर रहे तो फ्री फैर उसको भी एक टाइप का है की समझता है क्योंकि आप किसी वाल के अंदर चले गए हो किसी ट्री के अंदर चले गए किसी आप यहाँ पर पत्थर के अंदर चले गए तो प्रिफर्स को है की समझ लेता है और इस रिजन से आपकी आईडी बैन हो जाए आप लोग बहुत सारे ग्लीचेज के वीडियो देखते हैं और मेरी सबसे बड़ी गलती है जो यूटुबर्स की अगर वह बलते हैं कि भाई आप ग्लीचेज देखो यूज करो लेकिन इससे कि किल मत करें या कि इसका फायदा मत उड़ा अगर आप फायदा उठाओगे तो आपको अल्रेटी मेरी कोई रिपोर्ट कर देगा तो आप लोग की आईडी उससे बैन हो जाती है तो अगर आप लोग कोई ग्लीचेज भी यूज कर रहे तो आप लोग को नहीं करना ने तो इ आपके साथ अच्छा नहीं खेलता है या गाली गलोश देता है या कोई बंद अच्छे से प्रफरेंश नहीं करता तो बंदे गुस्टे में आपके फ्रेंडी या घूस एंप लोग को रिपोर्ट कर देगा इससे भी बहुत प्रॉलम होता है अगर आपका मुल्टिपाय र इसके लिए गाइज मैं आपको सजेश्ट करूंगा कि आप ज्यादा गेम खेलता हो चार-पाच गंटा तो कनफवा में कोई आपको बार-बार रिपोर्ट करी देगा क्योंकि आप अच्छा खासा खेलते रहों के आपको सजेश्ट करूंगा ज्यादा ने एक दो घंटा केलना का इस दूसरे की रेटर बोलेंगा आपको पांच गंटा से ज्यादा मत खेलना क्योंकि इससे भी रिपोर्टिंग बते हैं साथी जार अगर हो तो अगर आप लोगों को पसा चले कि इस टाप के बंदे हैं लाइ करना इस करता है कि बंदे का है यह बंदे का मल सब कुछ रेट देखता है कि ऐसा नहीं कि अगर बंदे का 90 80 हैट बंदा कि अच्छा क्हेलता हो चाहिए खेलने से क्यों आप पर फ्रीफेक को लग जाता है कि बंदे ने कोई हैं टूल यूस किया जिसके हमारा सिस्टम नहीं पकर रहा है और इसी रिजन से उनकी भी आईडी को बैंड कर दिया जाता है तो इसी रिपोर्टिंग वाला भूत ही अनफिसल रिजन है क्योंकि आप लोग जानते हैं इंडिया में तो बहुत सारा ऐसे फ्रेंड्स में लड़ाई जगना होता तो रिपोर्टिंग करना स्टार नहीं करते हैं पर इंडिया में क्या होता है गुस्से में पब्लिक कर देती तो यह एक अनुफेसल रिजन है लेकिन इस रिजन से भी आपके आईडी बैन होती है ऐसा फ्रीफार ने बोला है अब बढ़ते होारे सबसे आखरी वाला रिजन होगा फ्रीफार के बैन होने जो को रिकनाइस करता है आज आपके आडी बैन है वन मन तू मन ठी मन जैसे फ्रीफार में उस शिस्टम अप्डेट होगा उनको यह सब चीजे पता चलती है तो फिर वह सिस्टम को अपने फ्रीफार गेम में एड कर देता है तो यह कोई बंदा इसको यूज करता रहते है तो से हां पर केच हो जाता है कि हाँ यह बंदा इस्ट आपका ntx श्रम कर रहा है illegal data transfer कर रहा है तो इससे भी आपका ID वैन हो जाती है तो गाइज यह टॉप 7 डिजन माला मेनी में डिजन से आपका ID वैन होती है अगर आपने से कोई भी डिजन किया और तो आपके इन सब जीजोंटों से से भी आपने कुछ नहीं किया ना glitches use किया ना आप पर कुछ hack use किया ना कोई टूल सी तब आपके ID banned, unbanned हो सकती है उसके लिए आपको क्या करना उसके मैं आपको आगे step बता रहा हूँ तो आपको जश्ट इसको इसी पर जाना किसी अधर वेबसाइट पर मैं चल जाना यह ओफिसल वेबसाइट है और आप लोग भी खुद भी चेक आउट कर पाऊगे कि रियल है की नहीं तो गाइज जैसे इस पर लिखा गया कि आप उसी आईडी से लिंक करो जिससे आपका फ्रीफार एकाउंट है तो गाइज यहां पर मैं आपको एक्जामपल कर अपना जीमेल एकाउंट से लोग इन कर ले ना उसके लोग इन होते आपके सामने बहुत सारे इंफोर्मेशन आ जाएंगे एनौस्मेंट इसू गेम कंसर्ण पेमेंट इसू यह सारे चीज़े होती है आपको फ्रीफार में क्या कुछ होना आपको जहां पर पता चल जाता है और उसी के साथ-साथ यहां पर आपको ध्यान देना है सबसे टॉप पर आपकी जिस नाम से आपने जिस जीमेल आइडिया फेस्बुक से इससे भी लॉग इन किया होगा उस आइडिस आपका फ्रीफार में जो नाम से एकाउंट बनाऊगा वो टॉप पर आपको दिखा देगा मैंने जैसे एक बनाए जीके जीरो सिक जीरो सिक जीरो सिक नाम का तो वहां पर गाइज मेरा वो मुझे उसकी आईडि का नाम दिखा रहा है मतला आपने सही लॉग इन किया होगा इससे आपका यहाँ पर नाम दिखा देगा यह इसाम ने कुछ यह इंटरफेस आ जाता है जिसमें आप लोगों को यहाँ जीय जी इसा बॉक्स पर दिखाए जाता है इस पर क्लिक करना तो आपको जो गेम को से लेट कर ना तह आप लोगों का फिर अधर एक नीचे ओप्सोन आजागा सब्जेक्ट सब्जेक्ट में क्लिक करना है तो किस विजन से आप फ्रीफाय को कॉंटाक करना चाहते हो लाइक यहां पर आप लोगों करके रखना है फ्रीफायर माई आईडी बैन यहां मैं आपको पूरा एक अच्छे से देने वाला हो आप लोगों के सामने कैसे क्या कुछ लिकना जिससे आपको प्रॉब्लम ना हो इसके अगर आपकी जो फ्रीफाय के एकाउंट का नेम होगा वो भी आउट्रमेटिक आजाएगा फिर यहा बैन करना उसकी बारे में बता रहा हो तो वह किलिक करना है फिर डिस्क्रप्सिंट में गाइस मैंने बहुत अच्छे से इंग्लीज में आपको पूरा लिख के दे दिया है जैस्ट आपको इसको देखके सेंटू सेंट कॉपी पेश कर लेना यह आपको स्क्रीन सोट लेकर क पेश करने आता तो बहुत अच्छी बात है अगर नहीं आता तो आप लोग सेंटू से लिक लेना जो कि आप लोग के सामने यहां पर देख रहे हो पूरा सिस्टम आएगा तो आपको कॉपी करके यहां पर पेश कर देना और यहां पर अपनी दिहां से जो आपकी आईडी ह अपनी डालना और साथ आपको जो नाम देगा हो तो अटमेटिक यहां पर आ चुका तब भी आप लोग डालके यहां पर उनको कंसर्ण करना कि आपने बीन रीजन से मेनी इडी बैन हो गए प्लीज इसको स्वाल करें जल्दी से जल्दी उसके बाद गयाज यहां पर स्क्र इंसॉट आप है लाइक आपने जो में आपने दिवाइच करण से और यहां नहीं नहीं तो डैक्ट करेंड़कर आपने तो क्या हुए अभी atenção option आया कि नहीं आया तो अभी यहां पे आप लोगों जैसे status क्या है solve हो गया कि अभी बाकी यह सब आपको यहां पे दिखाए देगा और साथी साथ गैस अगर मैं आप लोग से suggest करूंगा अगर आप लोग का नहीं solve हो रहा है मलब जल्दी आपको one से two week के अंदर आ जागा message अगर नहीं आ रहा है तो आप बार बार इसको रिपोर्ट करते रहे ना क्या होता है free file भी फिर जैसे आप ज़्यादा रिपोर्ट करके तो automatic free file फिर आपके जो problems का solution देगा अगर आपके id सही में आपने कुछ गलत चीज की होंगे मैंने अल्रीडी सुदात में बोल जाए अगर साथों में से कुछ चीजे हुई रहेगी तो आपके id confirm नहीं हो पाएगी लेकिन आपने नहीं कुछ की है तो आप लोग के Unmanned हो जाएगी तो यह चीज आपको करना अगर आपके id बैन हो चुक इसको Unmanned के से करना है तो आप लोगा कि कैसे आप लोग के ड़ोगा आपके कि इनने शुड़ों में तब तो के लिए बाइट करेंगे हैं